आपकी Usha Janome सिलाई मशीन एक बहुउपयोगी प्रोडक्ट है जो रचना करती है आपकी कल्पनाओं की। लेकिन आप भी जानती हैं कि हर अच्छी चीज की देखभाल जरूरी है। आइए देखें कैसे करें इसकी देखभाल। सबसे पहले मशीन का प्लग निकालें। हुक रेस यूनिट को अलग करने के लिए सुई सबसे ऊपर की स्थिति तक ले जाएं और हुक कवर खोलें। बॉबिन की हिंज लैच खोलें और इसे मशीन से निकाल दें। हुक रेस होल्डर खोलें और हुक रेस रिंग निकालें और हुक निकाल दें। इसे ब्रश और नर्म सूखे कपड़े से साफ करें। हुक रेस यूनिट असेंबल करने के लिए हुक को सेंटर पिन के जरिए उठाएं और शटल ड्राइवर से पूरा गोला बनाते हुए ध्यान से हुक रेस में फिट कर दें। हुक रेस रिंग अटैच करें और देखें कि निचले पिन नॉच में फिट हो जाएं। होल्डर फिर से जगह पर लगाकर हुक रेस रिंग लॉक कर दें और बॉबिन केस लगा दें। मशीन को ऑयल करने के लिए पावर ऑफ करें। सिलाई मशीन ऑयल की एक दो बूंदें डालें। ज्यादा ऑयल पोंछ दें ताकि इससे कपड़े पर दाग न लगे। अगर काफी समय से मशीन का इस्तेमाल नहीं हुआ हो तो ध्यान रहे कि सिलाई करने से पहले से ऑयल कर दें। फेस प्लेट के पीछे की ऑयलिंग के लिए कैप हटाएं और फेस प्लेट लगा दें। फिर कैप, स्क्रू और फेस प्लेट को ऑयल कर दें। शटल हुक एरिया को ऑयल करने के लिए हुक कवर खोल दें और उसे ऑयल कर दें।